दोस्तों अगर आपके पास भी कंप्यूटर या फिर लैप्टाप है तो आपको कई बार हो सकता पढ़ने होगी अपने कंप्यूटर या फिर लैप्टॉप पर स्कीन रिकॉर्डिंग करने की तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कैसे आप अपने इस कर सकते हैं लेकिन उनके लिए आपको कुछ पैसा भी देना होता है लेकिन मैं इस वीडियो में आपको केवल 0 रूपे में ही बताऊंगा कि आप फ्री में कैसे किसी साफ्टेयर की मदद से अपने कंप्यूटर पर स्कीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं तो नमस्कार दोस्तों म मैं आचुका हूं कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहां पर मैं आपको बताता हूं कैसे आप फ्री में फ्री साफ्टेयर यूज करके स्कीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं तो इसके लिए आपको एक साफ्टेयर कर सकता पढ़ने वाली है साफ्टेयर की जरूद पढ़ने वाली ह जो कि बिल्कुल free में है तो इसको यहां पर आप यह साप्ट्वेर है तो इसको आप यहां पर description पर मैंने link दे रखिए तो यहां पर इसका नाम है free screen recorder तो यहां पर simply इसको description से link है तो वहां से जाकर simply सबसे पहले इसको आपको download कर लेना है उसके बाद इसको install करना है तो इसको install करने क लिए आपको mouse पर right click करके यहां पर run as administrator पर click कर देना जैसे इस पर आप click करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपका permission allow करने के लिए मांगएगा तो simply आपको यहां पर एस कर देना एस पर क्लिक कर देना है उसके बाद सिंप्ली आपका यहां पर लेंग्वेज पूच रहा तो डिफॉल्ट है इंग्लिस ही रहती है तो सिंप्ली आपको इसको इंग्लिस ही रहने देना है उसके बाद यहां पर आपको जो नेक्स्ट को अप्शन स्क्क्राइब यहां पर पर यहां को समय हो जाएगा उसके यहां पर इसका आइकन दिख रहा है जिसको अगर यहां पर चाहतμε है तो क morality और यहां पर आपऄ सकते हैं पुलच का्ट मतलब अगर आप से और फोलिक्री की रिकार दिये हैं यहां पर आप सेटिंग निए आगर slet पर करते हैं यहां पर आपको कुछ आप कर दिये स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप कंड्रोल फ्लस थ्लॉओर रिक त Big प्रेश करते हैं तो क्रेश में करना चाहते हैं उसके बाधे इ탄 कर प्रेस करना तो आपके यहाँ पर recording stop हो जाएगी उसके बाद अगर आप recording को पाउस या फिरीजूम करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर control plus f7 एक साथ प्रेस करना होगा उसके बाद यहाँ पर चौंत अप्शन है so and height recording तो आपको रिकार्डिंग का टूल बार होगा जिसको मैं आगे बताता हूं तो इसके लिए आपको एक साथ आपको प्रेस करना होगा तो आप यहां से जो आपको रिकार्डिंग का टूल बार होगा उसको आप यहां से हाइड गया अनहाइड कर सकते हैं लेकिन यहां पर एक जब लो होते इक रिकार्डिंग पर अगर यहां पर मैं रिकार्डिंग वाले सेक्शन पर जाता हूं तो यहां पर आपको यह code से आपको जो option मिल रहा ह। यहां पर कई बार क्या होता है कि अगर आप PC से अपनी recording को करते हूं इसके बाद आगर आप mobile से डिटिंग करते हैं तो अपने mobile पर इसके recording को send करते हैं तो वहाँ पर आगर आप काइन मास्टर का यूज़ करते हैं तो कई बार वहाँ पर यह support नहीं करता है तो अगर आपका support ना करें तो यहाँ पर जो आपको यह MPE G4 द यहाँ पर recording पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि are you ready और यहाँ पर simply आपको okay करना उसके बाद यह three second का आपका timing चलेगा उसके बाद आपकी recording यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी यहाँ पर आपकी timing चल रही है और यहाँ पर आपका pause या रिजुम का button भी दि प्रेस कर देना control plus art plus e को एक साथ प्रेस करेंगे तो यह देखिए आपका यह हाइड हो जुगा इसको अगर फिर से आप इसको सो करना चाहते हैं तो फिर से आपको control art और एक साथ आपको e press करना तो यह देखिए आपकी recording सो करें तो इस प्रकार से आप अपने computer पर three में ही free software पर यूच करके ही आप अपनी recording को कर सकते हैं और यहाँ पर कई बार एक दिक्कत और आती है कि अगर आप माइक लगा कर या earphone लगा कर अगर आप recording करते हैं तो कई बार आपकी voice भी रिकार्ड नहीं होती केवल आपकी screen recording होती है voice record नहीं होती है तो इसके लिए कुछ normal से setting कर नहीं परती है तो अगर आपके साथ ऐसी problem आ रही है अगर आपका माइक support नहीं कर रहा है या आपकी केवल recording बस हो रही है voice record नहीं हो रही है तो आप मुझे comment कर सकते हैं जिसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगे कि कैसे आपको कौन से setting करने होगी जिससे आपकी screen के साथ साथ आपकी voice भी record होने लगे तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने computer पर या फिर laptop पर free में ही screen recording कर सकते हैं जैस आप्टेयर बिल्कुल free है इसके लिए आपको कोई भी फैसन नहीं देना होता है तो मुझे उमीद है कि आपको tutorial पसंद है होगा तो वीडियो अगर पसंद ह जल सब्सक्तर है